काफे परसन के DMs मुझे देखने को मिल रहे हैं जो की कह रहे हैं कि हम अपने फॉन के नोटिफिकेशन बार में जैसे ही देखते हैं उसको नोटिफिकेशन बार को थोड़ा सा स्लाइड करते हैं नीचे को तो वहाँ पर हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है ज अगर आप इस प्रॉब्लम को सॉल करना चाहते हैं और इस जो नोटिफिकेशन बार में आपको यह वाला एरर शो हो रहा है इस्टग्राम की तरफ से और यह यहांसे हट भी नहीं रहा है यह रिमुब भी नहीं हो रहा है तो इसको कैसे हटाना है कैसे रिमुब करना है और यह प्रावलम क्यों आई है सारी चीज़ अगर आप जानना चाहते हो प्रावलम को सौल करना चाहते हो तो वीडियो को आपको हमारी बिना स्कीप किये एंड तक देखना होगा वीडियो स्टार्ट करने से पहले अपने भाई का नाम जाले जिए मेरे नामे शाहिद और आप देख सब्सक्राइब करते हैं सबस्क्राइब करने अब यहां हमारे सामने वह सभी ऐप्लेकेशन आजएंगी जो की हमारे phone में installed है अब यहाँ से हम उपर में search कर सकते हैं Instagram तो जैसे हम यहाँ से Instagram search करेंगे Instagram आ जाएगा ऐसा interface आ जाएगा Instagram पर click कर गे अब यहाँ नीचे में आप देख सकते हो clear data लिखा हुआ है और for stop लिखा हुआ है तो आप यहाँ से for stop भी कर लेंगे और यहाँ से clear data भी आप कर लेंगे लेकिन यह करने से पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है आपका जो Instagram का account है उसका password आपको याद होना चाहिए और अगर आप reels पर भी वीडियो बनाते हैं और कुछ reels की वीडियो आपने ड्राफ के अंदर सेव करके रखी हुई है तो उन ड्राफ की वीडियो को पहले आपको यहाँ से share करना है यानि के upload कर लेना है उसके बाद में आप तभी के लिए data के लिए केचे करेंगे वरना यहाँ पर होगा क्या अगर आपके पासवर्ड याद नहीं होगा या फिर आप यहाँ पर reels पर ड्राफ के अंदर कोई reels में ड्राफ की वीडियो आपने save करके रखेंगे तो वो भी सारे के सारे delete हो जाएंगी वो वापस नहीं आएगी तो यह चीज मैंने आपको पहले ही बता दी है कभी आप मुझे बाद में कहोगे हमारी important वीडियो आपने delete करा दी है तो यह सारे चीज़ आपको चेक करने के बाद में आप clear data clear केचे करेंगे उसके बाद में इस Instagram की application को uninstall कर देंगे uninstall करने के बाद में उसके बाद आप अपने phone को एक बार off करोगे फिर on करोगे उसके बाद में play store पर जाओगे वहाँ से अपने Instagram को feature download करोगे download करने के बाद में आप उसको वहाँ पर open करेंगे open करने के बाद में ID को login करेंगे और उसके बाद आप देखना नोटिफिकेशन बार में आपको कोई भी वो वाला एरर शो नहीं होगा जो कि आपको शो हो रहा था तो इस तरीके से आप इस प्रॉलम को सॉल्व कर सकते हो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में